हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए बच्चों, अध्याय शुरू करते हैं अपना। हमारे अध्याय का नाम है Santvna Patra। सांत्वना यानी कि दिलासे देने वाला पत्र। इसमें दिलासा दिया गया है इस पत्र के माध्यम से। किसको, कैसे, पत्र के माध्यम से जानेंगे, यानी कि अध्याय के ज़रिए जानेंगे हम। तो बच्चों, प्रस्तुत पाठ के माध्यम से यह समझाने का प्रयास किया गया है कि हमें छोटी-छोटी विपत्तियों के आने पर घबराना नहीं चाहिए और ना ही किसी दुर्घटनावश अपंग हो जाने के कारण घोर निराशा के अंधकार में डूबकर अपने जीवन को नष्ट करना चाहिए। अपितु अपने मनोबल को दृढ़ करके पूरी शक्ति व सामर्थ्य के साथ धैर्यपूर्वक आई विपत्तियों का सामना करना चाहिए और जीवन को आगे बढ़ाना चाहिए। तो चलिए पत्र आरंभ करते हैं अपना। पत्र शुरू होता है यूँ। सबसे पहले पता आएगा बी बटा पच्चीस कैलाश नगर लखनऊ। दिनांक जरूर आएगा, दिनांक पंद्रह मार्च दो हजार, जो भी हो आपका 2022, 23, 24, 25। उसके बाद मित्र का नाम प्रिय मित्र सौरभ, सप्रेम नमस्ते। आगे पत्र आरंभ होता है। आशा है तुम स्वास्थ्य लाभ कर रहे होंगे, अर्थात अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना, स्वास्थ्य लाभ करना यानी स्वास्थ्य पर ध्यान देना। परीक्षाओं की व्यवस्था के कारण मैं तुम्हारे पास नहीं आ पा रहा हूँ। तुम्हारी दुर्घटना की विकरालता, विकरालता यानी कि भयानक रूप, विकरालता पर मेरा ध्यान जाता है तो तुम्हारे धैर्य और साहस और मनोबल पर विस्मय विमुग्ध होकर रह जाता है। संभवतः ईश्वर में असीम आस्था ने ही तुम्हें इतना मनोबल दिया है। असीम आस्था यानी कि बहुत ज़्यादा आस्था ईश्वर में रखना, जिसके कारण तुम दुर्घटना होने के बावजूद भी संभल गए। कि तुम विपत्ति को सहज रूप में झेल रहे हो। उसी ईश्वर ने तुम्हारे मित्रों, परिवारजनों और हितैषियों को भी इस वज्राघात को सहन करने की शक्ति दी है। तुम्हारे अविचल धैर्य और अपार साहस के बलबूते पर ही तुम्हारे शुभ चिंतक अपना मनोबल बनाए रखने में समर्थ हुए हैं। दुर्घटना के प्रथम दिन से लेकर आज तक तुमने जिस सहन शक्ति का परिचय दिया है वह मेरे जैसे दुर्बल व्यक्ति के लिए अनुकरणीय है। यानी कि मुझे भी तुम्हारे दिखाए इस रास्ते पर चलना चाहिए, अनुकरण करना चाहिए। यहाँ पुस्तकीय ज्ञान की चर्चा करना व्यर्थ होगा, यानी कि पुस्तक के ज्ञान की चर्चा मैं नहीं करूंगा, वो बेकार होगा यहाँ पर, क्योंकि संकट को इतने सहज रूप में झेलकर तुमने दूसरों को मुस्काना सिखाया है। संकट की घड़ी में भी शांत चित्त रहकर कोई तुमसे सीखे। तुलसीदास जी ने विपत्ति के साथियों की गणना एक दोहे में की है। मैंने देखा कि तुम्हारे पास वे सभी असमय के यानी संकट के सखा बिना बुलाए आ गए थे। तुम स्वयं तो आश्वस्त थे ही, अपने मित्रों और शुभ चिंतकों को भी ढांढस बधा रहे थे। यानी कि तुम तो धीरज रखे हुए थे, साथ में तुम अपने मित्रों और अपने सहयोगियों को भी तसल्ली दे रहे थे, धैर्य दे रहे थे।
क्या दे रहे थे? तुलसी असमय के सखा, धीरज धर्म विवेक, साहस सुकृत सत्यव्रत राम भरोसे। मैंने तुम्हारे पास रहकर यह देखा और अनुभव किया कि संकट से उबरने की शक्ति किसी दूसरे के पास नहीं, स्वयं अपने भीतर होती है। कर्मवीर की यात्रा के साथ ही धैर्य, साहस और मनोबल के ही हैं। ये तीनों गुण तुम्हारे पास पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। कभी कभी एकांत में बैठकर, एकांत यानी अकेले में बैठकर कभी कभी एकांत में बैठकर इस दुर्घटना की भीषणता और दुखद परिणाम पर सोचता हूं तो हृदय कांप उठता है। क्या दुख यूँ ही बैठे बिठाए आ जाता है? सुख कौन माँगता है? यह तो बिन बुलाए अतिथि है। अर्थात दुख कोई बुलाता तो नहीं है, वो तो कभी भी जीवन में आ सकता है। पर तुलसीदास ने विपत्ति काल में इन चार की परीक्षा होना बताया है। धीरज, धर्म, मित्र और नारी। यानी कि आपका धीरज, आपका धर्म, आपका मित्र और नारी। आपातकाल परखिए चारी, इन चारों को विपत्ति के समय परखा जाता है। तो विपत्ति काल ही तो पुरुषार्थ की जाँच का समय है। मुझे अत्यधिक प्रसन्नता है कि तुम इस कसौटी पर खड़े उतरे हो। पिछले कुछ समय में मैंने तुम्हें अनेक विपत्तियों से जूझते हुए देखा है, नहीं तो तुम्हारी कष्ट सहिष्णुता देखकर मैं स्तब्ध रह गया हूँ। तुम्हारा यह प्रयास उन व्यक्तियों के समान है जो कष्ट और बाधाओं को सीढ़ी बनाकर जीवन यात्रा में कीर्तिमान स्थापित करने में सफल रहे हैं। तुमने मेरे पड़ोस में ही रहने वाली प्रिया को तो देखा ही है। कष्ट झेलने में अपनी उपमा आप ही है, यानी कि उसकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती। उसने अपने पैर की दुर्बलता को किसी भी प्रकार अपने विकास में बाधक स्वीकार नहीं किया, यानी कि उसके पैर दुर्बल थे लेकिन वो उसके विकास में बाधक यानी कि बाधा कभी नहीं बने। चार पाँच बार की शल्य चिकित्सा को उसने जिस साहस के साथ झेला वह उसकी पीठ ठोकने के लिए पर्याप्त है। पीठ ठोकना यानी कि उसकी प्रशंसा के लिए काबिले तारीफ है, ये मुहावरा है पीठ ठोकना। उसने अपने दुखी माता पिता को साहस दिलाते हुए कहा था, पापा आप विचलित ना हो, मेरा सबसे कम उपयोगी अंग पैर ही अपंग हुआ है, बाकी सभी अंग तो सक्रिय हैं, मैं अपने सारे काम भली प्रकार कर सकूँगी। यह उसकी जीवटता ही है कि वह निरंतर आगे बढ़ती चली आ रही है। आज वह मेडिकल कॉलेज के अंतिम वर्ष में है, कल वह डॉक्टर बनेगी और दीन दुखियों का दुख दर्द दूर करने में समर्थ हो सकेगी। सच कहता हूँ, तुम्हें देखकर मुझे कभी-कभी ईर्ष्या होने लगती है, तुम जैसा धैर्य और साहस मुझमें क्यों नहीं है। मित्र, शारीरिक स्तर पर कुछ कमी होने पर भी कुछ ऐसे महान व्यक्ति हैं जिन्होंने विकलांगता का अनुभव तक नहीं किया है। बायरन, मिल्टन, जायसी, सूरदास आदि ने कभी यह नहीं जाना कि उनके शरीर में कोई अभाव है, यानी कि उनके शरीर में कोई अंग काम नहीं कर रहा है, इस चीज पर उन्होंने कभी गौर नहीं किया।
जैक एशले बधिर थे, उन्होंने होठों से पढ़ना सीखा, पार्लियामेंट में गूंगों बहरों के हितों की ज़बरदस्त वकालत की। हेलन केलर तो गूँगी बहरी ही नहीं, अंधी भी थी। उसने अंधों और बहरों के लिए जो किया वह सर्वविदित है, यानी कि वो सब जानते हैं लोग। तुम्हारी इस दुर्घटना से मैंने जाना कि विवेकशील व्यक्ति के लिए विपत्ति कोई समस्या नहीं होती। मैंने तुम्हें सदैव प्रसन्नचित ही पाया है। क्या यही तुम्हारे जीवन की सफलता का रहस्य नहीं है? मैं अगले सप्ताह तुम्हारे पास आ रहा हूँ। सास ने तुम्हारा अपना वैभव। तो ये मित्र, एक मित्र ने अपने मित्र को साहस बंधाने के लिए लिखी है। उसके मित्र के जीवन में ऐसी कोई विपत्ति आ गई जिसके कारण उसे लगा कि वो निराश हो सकता था, लेकिन उसके मित्र ने साहस धैर्य का साथ नहीं छोड़ा और अपनी उस विपत्ति से उबर गया। इसी विपत्ति से उभरने की, इस कार्य की उसकी प्रशंसा करने के लिए मित्र वैभव ने अपने मित्र को पत्र लिखा, जो सांत्वना पत्र था। मुझे भी पूरी उम्मीद है बच्चों, आप भी अपने मित्रों का मार्गदर्शन इसी प्रकार करते होंगे, उनका भी उत्साह इसी प्रकार बनाइए। जीवन में अच्छे मित्र बेहद आवश्यक हैं। अच्छे मित्र आपको सही मार्ग दिखा सकते हैं। कई बार ऐसी समस्याएँ होती हैं जो शायद जिनकी चर्चा आप भाई बहनों अपने माता पिता से भी नहीं कर सकते। उस समय आपकी इस समस्या के समाधान के लिए आपका शुभ चिंतक आपका मित्र हो सकता है। एक अच्छा मित्र जो आपको विकास तरक्की के मार्ग पर ले जाए। ध्यान रखिएगा, मित्रों का चुनाव भली प्रकार कीजिए। एक अच्छा मित्र अगर जीवन में आ जाए तो आपको तरक्की के मार्ग पर जाने से कोई नहीं रोक सकता। आप इस अध्याय का अभ्यास करें, आप स्वयं कीजिए।